भाई सर्दियों में गुलाबी सा निखार तो हम भी चाहते हैं, पर आलस आ जाता है, पार्लर जाना पड़ता है, पैसे भी लगते हैं, उसकी कैलकुलेशन भी करनी है और ठंडी लगती है वो अलग। हम्म अगर मैं आपका घर वाला facial सस्ते में बहुत आसानी से विंटर प्रूफ कर दूं तो लिटरली आप उसको देख करना, मतलब जो रिजल्ट्स पाएंगे गाएंगे चंदन सा बदन। नहीं है प्रेरणा, चंदन नहीं है हमारे पास, आप बार बार चंदन ले आते हो, चंदन हमारे यहाँ नहीं मिलता है, ठीक है। टमाटर सा बदन वो तो है ना। तो चलो फिर शुरू करते हैं आज का DIY winter facial. Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और बहुत खुश हैं। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कैसे आप वो पिंकिश Glow अपने चेहरे पर लेकर आ सकते हैं और सर्दियों की वो जो खिली खिली त्वचा है उसको पा सकते हैं। अगर आप खुश रहते हैं, सही मात्रा में पानी पीते हैं, बैलेंस डाइट लेते हैं, सर्दियों में मिलने वाले जो बहुत खूबसूरत से फैटी एसिड्स हैं उनको अपनी बॉडी में लेते हैं, तो ये जो प्रक्रिया है ये लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है। लेकिन आज जो मैं आपके साथ टॉपिकल एप्लीकेशन शेयर कर रही हूँ ये आपके उस पिंकिश Glow को बस खींच के बाहर निकाल देगा कि आप हैरान हो जाएंगे। पूरी वीडियो को बस ध्यान से देखना है, सुनना है, समझना है और फिर सारे के सारे खूबसूरत से पिंक रिजल्ट्स आपके हुए। रेडी एवरीबॉडी? जल्दी से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम किचन का काम पूरा कर लेते हैं। नहीं, खाना बनाने वाला नहीं, जो रेमेडी से रिलेटेड तीन चीज़ें हमें बनानी है उनको बनाकर रेडी कर लेते हैं और उसके बाद हम एप्लीकेशन के लिए चले जाएंगे जहां पर भी आप कंफर्टेबल हैं। For the preparation of the remedial चीज़ें, सबसे पहले आपको एक प्लेट लेनी है, ज़्यादा बड़ी नहीं, छोटी सी प्लेट ले लीजिए और इसमें आपको चाहिए कच्चा दूध, उबला हुआ ही है, ले लीजिए फिलहाल के लिए, लेकिन कच्चे दूध में जो न्यूट्रिशन होता है वो आपकी स्किन के लिए अलग लेवल का काम करता है। तो कोशिश कीजिए कि आप कच्चा दूध अगर कर पाएँ तो, अदरवाइज जो है वही ले लीजिए। और इसमें आपको लेना है शीट मास्क। जो शीट मास्क आपके पास अवेलेबल है, जितनी चीज़ें मैं इस वीडियो में कहूँगी उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप अपने लिए ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये जो कंप्रेस शीट मास्क है, जैसे ही आप इसको दूध में रखेंगे या किसी भी लिक्विड में फॉर दैट मैटर, तो ये फूल जाता है और खुल जाता है और आसानी से आप इसका, आपका जो चेहरा है वो उसमें बना हुआ होता है टेंटेटिवली, जिसको आप अपने चेहरे पर you know just apply कर सकते हैं। इट इज़ वेरी कन्वीनियंट, मैंने बहुत सारे लेके रखे हुए हैं already and it's very easy. तो सूट योर सेल्फ। और इसको आप अच्छे से खोल दीजिए ताकि वो सारा का सारा दूध एब्जॉर्ब कर ले और आपका स्टेप नंबर वन बन के रेडी हो चुका है। स्टेप्स मैं आपको लेटर ऑन बताऊंगी क्योंकि कुछ दूसरी चीज़ें भी आपको बीच में करनी है। तो पहली चीज़, पहली रेमेडियल एक्शन बनकर रेडी हो चुका है। फॉर नंबर टू आपको एक बोल में लेना है एक बड़ा चम्मच एलो जेल। क्लियर हो, ट्रांसपेरेंट हो तो नथिंग लाइक इट, अदरवाइज जो फिलहाल के लिए है वो ले लीजिए। और इसमें आपको लेना है टमेटो प्यूरी। आपको एक पूरा टमाटर लेना है, जहाँ जहाँ से ख़राब इफ़ एट ऑल है तो आप छील लीजिए और उसके बाद उसकी प्यूरी बना लीजिए, अच्छे से एकदम यू नो पेस्ट बना लीजिए। अगर आपको ऐसे जन है जिनको भाई मसाजिंग के लिए बिल्कुल सॉफ्ट क्रीम चाहिए तो आप इसको छान लीजिए प्यूरी को एलो जेल में। लेकिन अगर आपको फ़र्क नहीं पड़ता, इट्स ओके, टमाटर ही है, तो आप पूरा का पूरा प्यूरी एलो जेल में ले लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए, पूरा टाइम लीजिए ताकि कोई यू नो ऐसा ना हो कि कहीं पे टमाटर का डला मिल रहा है, कहीं कुछ, डोंट डू दैट. अच्छे से विस्क कर लीजिए और एक जो आपका सेकंड रेमेडियल एक्शन है वो बनकर रेडी हो चुका है, इसको साइड रख लीजिए। फॉर नंबर थ्री आपको तीन चीज़ें इन्फ्यूज़ करनी है। एक बोल में आपको लेना है आधा, एक से आधा चम्मच हनी। देखिए अगर आपकी ड्राई स्किन है तो यकीन मानिए honey can do wonders for you, क्योंकि ह्यूमेक्टेंट होता है। तो suit yourself, I am not saying, आधे से एक चम्मच जितना आप कंफर्टेबल हैं आप शहद ले लीजिए, रॉ हनी हो तो नथिंग लाइक इट. और इसमें आपको लेना है आ, कम से कम एक तिहाई table spoon of nutmeg powder. तो आप अवेलेबल हो वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, बाकी आप अपने आसपास ग्रोसरी में पूछ सकते हैं। नटमेग पाउडर क्या करता है ये मैं आगे आपको एप्लीकेशन के दौरान बताऊंगी। और इसमें आपको लेना है बस थोड़ा सा दूध। देखिए आप चम्मच की मदद से डालिएगा, क्योंकि मैं डायरेक्टली डाल रही थी तो थोड़ा ज़्यादा चला गया और हल्का तरल मेरा ये मास्क बन गया, तो इसमें कोई परेशानी नहीं है। एप्लीकेशन के दौरान थोड़ा सा होगा, अदरवाइज आप चम्मच से लेंगे तो बिल्कुल हल्का थिक कंसिस्टेंसी पे रुक जाइएगा। डन। अब हमारी जो बेसिक चीज़ें जो किचन में हमें काम करना था, मम्मी को डिस्टर्ब किया है, बस उतना ही था। इसको लेके अब आप आ जाइए, आराम से सेटल हो जाइए जहाँ पर भी आप एप्लीकेशन करना चाहते हैं। Before actually starting the application, ये बहुत ही रिसोर्सफुल facial हम कर रहे हैं। ज़्यादा पानी वेस्ट नहीं करना, ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना, जस्ट जितना रिक्वायर्ड है उतना ही हम यूज़ करेंगे। तो मैं आपको पहले बेसिक्स बता देती हूँ आपको क्या क्या चाहिए। एक आपको चाहिए हेयर बैंड ताकि आपके बाल आपके मुंह में ना आए। नंबर टू आपको चाहिए एक मग गर्म पानी, बस एक ही मग पानी से ही पूरा facial हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। एक बार ट्राई तो करके देखिए। I know बहुत सारे लोग चैलेंज करते हैं कि अरे कपड़े गंदे हो जाते हैं, दिस दैट, कुछ नहीं होगा, जस्ट रिलैक्स। एक मग आप पानी ले लीजिए, गर्म पानी। उसके बाद आपको चाहिए एक टाल जिसको आप डिप करके पानी में और अपने चेहरे को वाइप क्लीन कर सकते हैं। आप चाहें तो ये नए तरह के वो जो मैं दिखा रही हूँ गोल कलर का, I don't know उसको बोलते क्या हैं, but it is game changer, क्योंकि फेशियल्स में मोस्टली होता है स्किन बार बार पोंछनी पड़ती है तो कई बार रैशेज आ जाते हैं, लेकिन ये जो नया क्लेंजर है इट्स गेम चेंजिंग लिटरली, आपके चेहरे पे कोई रैश नहीं आता और सारा का सारा चेहरा आसानी से क्लीन हो जाता है। इसका भी लिंक मैं नीचे दे दूंगी, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको चाहिए और एक स्टीमर चाहिए if at all, if at all आपके पास है तो, नहीं है तो मैं विकल्प दूंगी, just don't worry. For the application step number one is going to be washing your face. भाई अब मैंने हमेशा कहा है गंदे कैनवस पे कोई काम नहीं हो सकता है, तो अच्छे से अपने चेहरे को सबसे पहले आप क्लीन कर लीजिए। इसके बाद हम शुरू करते हैं स्टेप नंबर टू, जो हमने मिल्क वाला शीट मास्क प्रिपेयर किया था, बस उसको अपने चेहरे पर पूरा लगा लीजिए प्रॉपरली। जो एक्सेस मिल्क अगर बच जाता है उसको भी पूरे के पूरे शीट मास्क पे पूरी गर्दन पर अच्छे से लगाकर टेन मिनट्स के लिए छोड़ दीजिए। इतना समय चाहिए दूध को आपके चेहरे से वो सारा मेकअप, सारी जो आपने एक्सपेरिमेंटल क्रीम्स लगाई थी, जितना भी अगड़म शगड़म चीज़ें चेहरे पर यूज़ की थी, उनको वॉश ऑफ करने के लिए मिल्क से बढ़िया क्लेंजर कोई है ही नहीं, हो ही नहीं सकता। थोड़ा सा चिपचिप होता है but we can deal with it, क्योंकि आपको सिर्फ दस मिनट के लिए इसको अपने चेहरे पर रखना है और उसके बाद जब आप इस शीट मास्क को हटाएंगे लिटरली आपको दिख जाएगा राइट डिसीजन, क्लीनिंग हुई है, आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। और स्टेप नंबर थ्री, आपको अपनी स्किन को अच्छे से स्टीम करना है। अगर आपके पास स्टीमर है तो नथिंग लाइक इट, आप उसका इस्तेमाल कीजिए। लेकिन अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आपने जिस कॉटन जिस फाइबर क्लॉथ से अभी अपने चेहरे को क्लीन किया था, बस उसी को गर्म पानी में डिप करेंगे और अच्छे से स्टीम करेंगे हर उस पार्ट में जहां आपको ओपन पोर्स की परेशानी है। देखिए, स्किन ग्लोइंग कब लगती है? जब चेहरे पर कोई डिपॉजिशन नहीं होता, किसी भी तरह की परेशानी नहीं होती, तो वो ग्लो अपने आप निखर कर आता है। अगर ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं तो ऑब्वियसली वो चीज़ थोड़ी सी you know सबसाइड हो जाती है, जिसको हम यहाँ फिक्स कर रहे हैं। स्टीम लेने से जो मिल्क ने जितना भी you know आपकी स्किन सैचुरेट हो गई थी मिल्क से, तो वो जो गंदगी है वो ढीली हो चुकी है। जैसे ही आप स्टीम लेंगे और इसके बाद हम वाइप क्लीन करेंगे तो आपका चेहरा बिल्कुल अपने आप क्लीन हो जाएगा, हमको रगड़ना नहीं पड़ेगा। तो अच्छे से स्टीम ले लीजिए और उसके बाद उसी माइक्रोफाइबर टॉवल से अपने चेहरे को अच्छे से आप क्लीन कर लेंगे। आप देखेंगे कि आपका चेहरा इतना रेडिएंट हो चुका है, क्योंकि स्टीम लेने से पोर्स खुल जाते हैं। आपने वाइप क्लीन किया, वो सब क्लीन हो गए, और जैसे ही आप नॉर्मल एयर में आते हैं आपके पोर्स श्रिंक हो जाते हैं, वापस से बंद हो जाते हैं और स्किन ऐसी दिखती है कि बस कमाल ऑलरेडी हो गया है। इसके बाद हम आते हैं स्टेप नंबर फोर पर, जहां पर हमने वो टमाटो प्यूरी वाला पेस्ट रेडी किया था। ये हमारा facial क्रीम है, जिसको हम बहुत आराम से लेके अपने चेहरे पर इत्मीनान से facial करेंगे। कोई परेशानी आपको महसूस नहीं होनी चाहिए। सेंसिटिव स्किन वाले आई विल नॉट रिकमेंड, लेकिन बाकी सभी लोग अगर टमाटर चेहरे पर इस्तेमाल कर चुके हैं तो बिंदास ट्राई कीजिए। लेकिन अगर पहली बार कर रहे हैं तो टेक अ patch test, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं, बहुत पोटेंट है, बहुत ताकतवर हैं, इसीलिए you have to be comfortable and confident also. तो अच्छे से मसाज कीजिए, एलोवेरा जेल वो मॉइस्चर दे रहा है, और टमेटो जूस के अंदर सैलिसिलिक एसिड होता है। जी हाँ, वही वाला इतना महंगा सीरम लेके आए था सैलिसिलिक एसिड वाला कि अब black pores, open pores and black heads and white heads हट जाएंगे। टमेटो में वो ऑलरेडी होता है। I am hundred percent sure कि आप सभी ने सैलिसिलिक एसिड के बारे में सुना है कि ये आपके ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स को क्योर करता है। पर क्या आप जानते हैं कि ये ऑयल सॉल्युबल सब्सटेंस होता है जो कि आपकी स्किन की लिपिड लेयर्स के थ्रू पेनिट्रेट करके आपके पोर्स को क्लीन करने की क्षमता रखता है। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, ये एंटी माइक्रोबियल होता है। अगर आपके चेहरे पर किसी भी तरह के एक्ने बार बार होते हैं, ये उनको भी सप्रेस कर सकता है, ये ऑयल एब्जॉर्ब कर सकता है, आपके सेबेशियस ग्लैंड्स को टेम कर सकता है कि कितनी मात्रा में ऑयल सिक्रीट करना is okay for the skin. Literally ये मैजिकल है जो कि आपके टमाटर में ऑलरेडी है, बहुत कम मात्रा में होगा, लेकिन जब आप यहाँ पर इसकी मसाज करते हैं तो आपकी स्किन को वो मैसेज मिलता है, वो विटामिन सी मिलता है, वो सैलिसिलिक एसिड का डोज मिलता है, जिससे ये शाइन और सारा का सारा जो गंक होता है, जो सारी गंदगी होती है आपके चेहरे पर, वो बाहर आ जाती है। और ये आप प्रत्यक्ष खुद देखेंगे, किसी की बात मत सुनिए, मेरी भी मत सुनिए, करके देखिए एंड सी फॉर योरसेल्फ। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो कि ये मानते हैं कि भाई हमारी स्किन तो बहुत स्टबन है और इतने जेंटल एक्सफोलिएटर से हमारा कुछ नहीं होगा, तो आप इस मास्क में एक थोड़ा सा चम्मच राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा ले सकते हैं। याद रखिएगा, कच्चे चावल का you know को पीसा जाता है तो ये बिल्कुल दरदरा होता है, आपकी स्किन बैरियर को कॉम्प्रोमाइज कर सकता है। इसीलिए प्लीज़ मेक श्योर कि आप प्रेशर अप्लाई नहीं करेंगे, सिर्फ जहां पर ब्लैक हेड्स है वहां पर धीरे धीरे हल्का हल्का करेंगे and that's underline this point कि प्रेशर अप्लाई नहीं करना है। डन। अगर आप कोई ऐसे जन है जिनकी स्किन बहुत ड्राई है कि भाई इतने मॉइस्चर से नहीं हो पाएगा, हमें और स्टबन चाहिए, तो आप लोग ले सकते हैं कोकोनट ऑयल, बिल्कुल एक चम्मच, और इसमें थोड़ा सा बारीक पिसी हुई कॉफ़ी, कॉफ़ी पाउडर अच्छे से मिला लीजिए और इसका इस्तेमाल कीजिए। मतलब कि आपको ये तीनों चीज़ें लेनी ही नहीं है, टमाटो एलो, आप सिर्फ कोकोनट प्लस कॉफ़ी लेंगे एंड इससे काम करेंगे। वंस you are satisfied कि हमने बहुत अच्छी मसाज कर ली है, हमारी स्किन एब्सोल्युटली हैप्पी है, ब्लड का सर्कुलेशन चेहरे पर आ चुका है, आप अपने चेहरे को वाइप क्लीन करेंगे। देखिए मैंने जो मिल्क वाला मास्क था ना, उसका फुल यूटिलाइजेशन किया है, उसी से अपने चेहरे को वाइप कर लिया है ताकि वो मोटा मोटा जितना भी है वो हट जाए और चेहरा एकदम क्लीन हो जाए। एकदम तो नहीं होगा ऑब्वियसली, फिर आपको माइक्रोफाइबर टाल को पानी में डिप करके अच्छे से और फिर एक बार क्लीन करना पड़ेगा and you are good to go. इसके बाद ही आपको दिख जाएगा कि आपकी स्किन क्या कमाल की साफ हुई है, एब्सोल्युटली परफेक्ट। इसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि इसका नाम ग्लोइंग facial क्यों रखा गया है, क्योंकि वो Glow आपको दिखने लग जाएगा। And now for the sixth step which is again अपने आप में बहुत बहुत ताकतवर है, आपकी स्किन को फिक्स करने की क्षमता रखता है। आपकी स्किन पर कोई भी परेशानी है, open pores, pigmentation, dark spots जो कि आपके Glow को you know कम कर देते हैं या छुपा देते हैं, उनको भी फिक्स करने की क्षमता रखता है। इस हमने जो लास्ट मास्क प्रिपेयर किया था जिसमें नटमेग पाउडर का इस्तेमाल हुआ था, बस उसको आप जेंटली अपने पूरे चेहरे पर लगा लेंगे। मैंने बहुत तरल बना दिया था इसीलिए हल्का सा फ्लोई है, आप कम दूध डालेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी आएगी जो कि आप अपने चेहरे पर अच्छे से लगा सकते हैं। हनी ह्यूमेक्टेंट है, नटमेग पाउडर आपके चेहरे पर किसी भी परेशानी को एड्रेस करने की वो ताकत रखता है। आप पढ़िए इसके बारे में। इसका जो पाउडर होता है इसको खाने में भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसको चेहरे पर लगाने से आपके चेहरे पे पिगमेंटेशन, डिस्कलरेशन, ओपन पोर्स, आपका स्किन का टेक्सचर ही अच्छा नहीं है, बार बार एक्ने ब्रेकआउट्स होते हैं, इन सबको एड्रेस किया जा सकता है। अच्छे से अपने चेहरे पर लगाने के बाद आप इसको 10 टू 15 मिनट्स, जितना टाइम आपके पास है, हमारे पास नहीं है तो 10 मिनट्स के लिए रख लीजिए, थोड़ी देर तो रहने दोगे ना, इतनी मेहनत करी है तो अपने चेहरे पर अच्छे से रहने दीजिए। और उसके बाद once you are done, 10 to 15 minutes के बाद ये हल्का सा चिपचिपा, ऑब्वियसली दूध एब्जॉर्ब हो जाएगा और हनी रह जाएगा तो चिपचिपा ही होता है। आप माइक्रोफाइबर टाल से भी क्लीन कर सकते हैं, बट अगर आप ये वाला जो पिंक मैं यूज़ कर रही हूँ ये यूज़ कर पाएँ, इसको बोलते क्या है I don't know, आपको पता है तो नीचे लिख कर बताइए, लिंक तो मैं दे दूंगी, but what do you call it. Makeup removing pads के नाम से मैंने ऑर्डर किया था। बाकी ये बहुत अच्छा क्लेंजर, मतलब आपके चेहरे को मैं तारीफ़ कर चुकी हूँ ऑलरेडी, आप ट्राई करके देखना तब आप भी बताना कैसा रहा। दो हमने क्लेंजिंग पैड से अच्छे से अपने चेहरे को क्लीन किया है, लेकिन फिर भी थोड़े बहुत ग्रैन्यूल्स आपके चेहरे पर होंगे, इसीलिए एज ए लास्ट स्टेप आप अपने चेहरे को एक ठंडे पानी से, एक ठंडे पानी से नहीं मतलब ठंडे पानी से स्प्लैश करेंगे और वो सारे ग्रैन्यूल्स हटा देंगे और आपका चेहरा जो निखर कर आएगा ना, मतलब माइक्रोफाइबर टाल से अच्छे से वाइप क्लीन कर लीजिए, हल्की रेडनेस होती है तो इट्स फाइन, थोड़ी देर के लिए अभी हट जाएगी, और आपका चेहरा इतना वाइब्रेंट, इतना ग्लोइंग, इतना क्लीन, इतना शाइनियर हो जाएगा कि बस आप खुशी हो जाएंगे। अब आपको अपने चेहरे पर जो नेचुरल मॉइस्चर है मुंह धोने के बाद जो आया हुआ है, इसको खोना नहीं है। जल्दी से आपको लेना है मॉइस्चराइजर और अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कर लेना है। डन। इसके बाद देखिए मैं जो फेशियल्स करती हूँ नहाने से पहले कर लेती हूँ, क्योंकि जो थोड़े बहुत ग्रैन्यूल्स होते हैं वो नहाते टाइम सारे के सारे you know हट जाते हैं। And what you have is a wonderful beautiful skin. नहाने के बाद प्लीज़ सनस्क्रीन का इस्तेमाल अवश्य कीजिए। मैंने भी अच्छे से एम्पल अमाउंट में सनस्क्रीन अपने चेहरे पर लगाई है और मैंने कुछ नहीं लगाया and I am in love with my skin. मतलब इतनी बढ़िया, मैं I will highly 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 recommend कि एक बार ट्राई करो, ठीक है। I am not giving you challenge, I am not saying कि बस एक बार ट्राई करो और फिर वापस आके आप लिखिएगा how is it. You are going to fall in love with it, you will be really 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 happy. अपने चेहरे को आप बार बार हाथ लगाएंगे दैट घर पर, लिटरली घर पर, जी हाँ घर पर अचीव किया है आपने ये। So all the very best trying it out for yourself. अगर प्रेजेंटेशन पसंद आई है तो do give it a thumbs up. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Till then keep enjoying your beautiful skin. Bye bye.